नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो आपके सामने लेकर आया हूं। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न लिए हैं जो कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 से आपको यहां पर मिलने वाले हैं, जिसे एक शॉर्टकट में NCF 2005 भी कहते हैं। और इसका पूरा नाम पूछे कि NCF 2005 का पूरा नाम क्या है, पूछा जाता है एग्जाम में, तो याद रखिएगा National Curriculum Framework, ये NCF का पूरा नाम है, तो आपको इसका नाम भी याद कर लेना है। हिंदी में इसे क्या कहते हैं, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005, इंग्लिश में इसे National Curriculum Framework कहते हैं 2005, और इसको शॉर्टकट में NCF 2005 कहते हैं। तो ये तीनों बातों का ध्यान आपको रखना है, वैसे तो आपको पता होगा, साथ में थोड़ी सी मैं आपको जानकारी दूंगा क्योंकि बाकी जानकारी आपको प्रश्नों के माध्यम से मिल जाएगी। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो NCF 2005 है इसका जो मुख्य सूत्र है वो क्या है। तो आपको पता होगा शिक्षा बिना बोझ के, लर्निंग विदाउट बर्डन इसका मुख्य सूत्र है। और इसका उद्देश्य की बात करें कि NCF 2005 का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, तो ये बच्चों के स्कूली जीवन को बाहर के जीवन से जोड़ना होता है और साथ में जीवन एवं ज्ञान के मध्य की दूरी को कम करना होता है, NCF 2005 का उद्देश्य। तो छोटी सी जानकारी थी जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, दोनों की दोनों इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। टोटल बहत्तर मिलेंगे, आप सत्तर मान के चलिए, दो एक्स्ट्रा मैं मेरी तरफ से दे रहा हूँ, तो टोटल सत्तर प्रश्न आपको इस वीडियो के माध्यम से देखने को मिलेंगे। शुरू करते हैं। यहाँ पर आज का पहला प्रश्न है, देखिए वन लाइनर है, ज्यादा समय नहीं लगेगा। तो पहला प्रश्न है, किसकी अध्यक्षता में विद्वानों ने NCF 2005 तैयार किया है? तो यह प्रोफेसर यशपाल। काफी इंपॉर्टेंट है, सरल है लेकिन इंपॉर्टेंट है। NCF 2005 ये किसकी अध्यक्षता में तैयार हुआ है? तो ये प्रोफेसर यशपाल की अध्यक्षता में तैयार हुआ है। देखिए यहाँ पर पूछा जाए कि NCF 2005 के निदेशक कौन थे, तो निदेशक कौन थे? प्रोफेसर कृष्ण कुमार। याद रखिएगा NCF 2005 के निदेशक प्रोफेसर कृष्ण कुमार थे। NCF 2005 का मुख्य सूत्र कौन सा है, वह कब दिया गया? जैसा कि मैं आपको शुरू में ही बता चुका हूं कि इसका मुख्य सूत्र क्या है, शिक्षा बिना बोझ के, यानी लर्निंग विदाउट बर्डन। ये कब दिया गया था? उन्नीस सौ तिरानवे में। सन यदि पूछे तो याद रखिएगा उन्नीस सौ तिरानवे में दिया गया था। इस मंत्रालय की पहल पर आ, प्रश्न कुछ इस प्रकार है, किस मंत्रालय की पहल पर NCF 2005 तैयार किया गया था? तो ये मानव संसाधन विकास मंत्रालय की पहल पर NCF 2005 को तैयार किया गया था। ये याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। NCF 2005 का प्रारंभ रविंद्रनाथ टैगोर के किस निबंध से होता है? यहाँ पर देखिए दो प्रश्न बन रहे हैं कि सभ्यता और प्रगति जो निबंध है ये किसके द्वारा लिखा गया है, तो ये रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया है। और दूसरा प्रश्न बन रहा है कि NCF 2005 का प्रारंभ रविंद्रनाथ टैगोर के किस निबंध से होता है, तो ये सभ्यता और प्रगति से होता है।
राष्ट्रीय पाठचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार एक शिक्षक की भूमिका कैसी होनी चाहिए? सर्वप्रथम आपको क्या ध्यान में रखना है, किसके अनुसार पूछा गया है। तो ये NCF 2005 के अनुसार पूछा गया, चाहे वो बाल विकास हो, पर्यावरण हो या फिर अन्य कोई सा भी सब्जेक्ट हो, आपको सबसे पहले प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है ताकि आप उसको गलत ना करें, आपका एक नंबर मिस ना हो। तो सबसे पहले आपको ध्यान देना है किसके अनुसार पूछा गया है, किसकी परिभाषा है, किसका कथन पूछा गया है, तब आप उसका राइट आंसर लगा सकते हैं। जब आप श्योर हो कि हाँ इसका आंसर ये हो, तो एक बार आपको जरूर प्रश्न को अच्छे से पढ़ लेना है, क्योंकि नेगेटिव प्रश्न भी पूछा जाता है और पॉजिटिव प्रश्न भी पूछा जाता है और वहीं बच्चे अधिकतर गलती कर देते हैं। तो यहाँ पर NCF 2005 के अनुसार पूछा गया है कि एक शिक्षक की भूमिका कैसी होनी चाहिए, तो ये सुविधादाता के रूप में होनी चाहिए। NCF 2005 के अंतर्गत परीक्षा सुधारों में किस सुधार को सुझाया गया है? यहाँ पर देखिए NCF 2005 के बारे में हम बात करें तो इसी के अंतर्गत सारे प्रश्न आएंगे कि इसके अंतर्गत परीक्षा सुधारों में किस सुधार को सुझाया गया है। तो ये सामूहिक कार्य मूल्यांकन, साथ में सतत मूल्यांकन और साथ में खुली पुस्तक की परीक्षा मूल्यांकन, इन को सुधारों को सुझाया गया है 2005 NCF के अंतर्गत। याद रखिएगा NCF 2005 के अंतर्गत परीक्षा सुधारों में सामूहिक कार्य मूल्यांकन, सतत मूल्यांकन और खुली पुस्तक की परीक्षा मूल्यांकन को सुझाया गया है। तो इन तीनों को आपको याद कर लेना है। आठवां प्रश्न है, NCF 2005 में किन शिक्षण सूत्रों के अधिकतम प्रयोग का सुझाव दिया है? यहाँ पर देखिए प्रश्न को फिर पढ़ लेते हैं। NCF 2005 में किन शिक्षण सूत्रों के अधिकतम प्रयोग को सुझाया गया है? तो ये ज्ञात से अज्ञात की ओर और मूर्त से अमूर्ति की ओर, दोनों को ध्यान से आपको ध्यान में दोनों को ध्यान से आपको पढ़ना है और ध्यान में रखना है। ज्ञात से अज्ञात की ओर और मूर्त से अमूर्ति की ओर, दोनों काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं। NCF 2005 में बल दिया गया है, किस पर बल दिया गया है? तो ये शांति के लिए शिक्षा, याद रखिएगा NCF 2005 में शांति के लिए शिक्षा पर बल दिया गया है। NCF 2005 में बताया गया है कि क्या बताया गया है कि सपनों के भारत को धरातल पर उतारने की युक्ति बताई गई है NCF 2005 में। काफी इंपॉर्टेंट, देखिए जो भी प्रश्न मैं आपको बता रहा हूं सभी जो इंपॉर्टेंट है उन्हीं को लिया गया है, बाकी प्रश्नों को छोड़ दिया गया है। तो ग्यारहवां प्रश्न, प्रोफेसर यशपाल कमेटी का गठन कब हुआ? यहाँ पर देखिए ध्यान क्या देना है, यहाँ पर देखिए गठन पूछा गया है कि प्रोफेसर यशपाल कमेटी का गठन कब हुआ था, तो ये उन्नीस सौ बानवे को हुआ था, 1992 में। अब जो समिति थी उसमें कुल कितने सदस्य थे? यशपाल समिति में कुल कितने सदस्य, तो याद रखिएगा काफी इंपोर्टेंट है, 38 सदस्य थे। यशपाल समिति में कुल 38 सदस्य थे। NCF 2005 का प्रमुख सूत्र क्या है, इसके बारे में आपको बता चुका हूं कि इसका जो मुख्य सूत्र होता है वो शिक्षा बिना बोझ के या फिर बिना भार के अधिगम, जिसे लर्निंग विदाउट बर्डन भी कहते हैं। इंग्लिश में इसका नाम क्या है? Learning without burden. यदि हिंदी में ना दे तो इंग्लिश में भी आपको पता होना चाहिए कि इसको क्या कहते हैं।
करिकुलम किस भाषा का शब्द है? जैसा कि आ, इसका पूरा नाम क्या है एनसीएफ का मैं आपको बता चुका हूं। तो यहाँ पर आपको बताना है कि जो करिकुलम है वो किस भाषा का शब्द है, तो ये लैटिन भाषा का शब्द है। बच्चों के लिए स्कूली बस्ते के बोझ से ज़्यादा बुरा है ना समझ पाने का बोझ, किसका कथन है? प्रश्न को एक बार फिर दोहरा लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आईएमपी प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। बच्चों के लिए स्कूली बस्ते के बोझ से ज़्यादा बुरा है ना समझ पाने का बोझ, यहाँ कथन किसका है? तो ये यशपाल समिति का कथन है। NCF 2005 के अनुसार बच्चों की गलतियां क्यों महत्वपूर्ण हैं? तो ये यहाँ समाधान को पहचानने में सहायता करता है। यदि बच्चे की यहाँ पर देखिए NCF 2005 के अनुसार बच्चों की गलतियां क्यों महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह समाधान को पहचानने में सहायता करती है। विद्यालय शिक्षा का अब तक का नवीनतम राष्ट्रीय दस्तावेज कौन सा, यानी कि अब तक जो सुधार किया गया है वो किसमें किया गया है? तो ये NCF 2005 में किया गया है और यही नवीनतम राष्ट्रीय दस्तावेज है, इसके बाद में कोई भी सुधार इसमें नहीं किया गया है। तो याद रखिएगा विद्यालय शिक्षा का अब तक का जो नवीन राष्ट्रीय दस्तावेज होगा वो NCF 2005 होगा। राष्ट्रीय पाठचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार बच्चों के आकलन का सही तरीका क्या है? यहाँ पर देखिए 2005 के अनुसार पूछा गया है तो ये है दैनिक गतिविधियां। याद रखिएगा NCF 2005 के अनुसार बच्चों के आकलन का जो सही तरीका होगा वो दैनिक गतिविधियां होगा। किसके अनुसार कलाकार या फिर शिक्षक के हाथ में यहाँ पाठ्यक्रम या फिर एक साधन है जिससे वहाँ पदार्थ को पदार्थ को यहाँ पर छात्र माना गया है, पदार्थ को अपने आदर्श के अनुसार अपने स्टूडियो में चित्रित कर सके। ये किसका कथन है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आईएमपी याद कर लीजिएगा। तो यह कथन किसका है? कनिंघम का है। इनका कहना है कि कलाकार या फिर शिक्षक के हाथ में यहाँ पाठ्यक्रम है जिससे जिससे वहाँ छात्र को अपने उद्देश्य के अनुसार अपने स्टूडियो या फिर विद्यालय में चित्रित कर सके। यहाँ किसका कथन होगा? कनिंघम का कथन होगा। NCF 2005 की कार्यशाला कहाँ पर आयोजित की गई? यहाँ पर देखिए जो कार्यशाला है NCF 2005 की, ये कहाँ पर आयोजित की गई? तो ये एनसीईआरटी नई दिल्ली में आयोजित की गई NCF 2005 की कार्यशाला। शिक्षा बिना बोझ के जो NCF 2005 का प्रमुख स्रोत है या फिर प्रमुख सूत्र है, इसका अर्थ होता है, यहाँ पर देखिए इसका अर्थ भी आपको पता होना चाहिए कि इसका अर्थ क्या होता है। तो इसका अर्थ होता है पाठचर्या के बोझ को कब कम करना, जैसा कि मैंने इसके मुख्य उद्देश्य के अंतर्गत आपको बताया था। किसने कहा है कि यहाँ पर देखिए प्रश्न में ही आंसर दे दिया गया, थोड़ा सा मिस हुआ है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है किसने, किसने कहा है कि पाठचर्या में वे समस्त अनुभव निहित होते हैं जिनको विद्यालय द्वारा शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए उपयोग में लाया जाता है। तो ये मुनरो द्वारा कहा गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि NCF 2005 में गुणवत्ता आयाम शीर्षक के अंतर्गत महत्व दिया गया है, किसका महत्व दिया गया है? तो ये बालक के लिए सं, संरचित अनुभव एवं पाठ्यक्रम सुधार को महत्व दिया गया है NCF 2005 में गुणवत्ता आयाम शीर्षक के अंतर्गत। अगला प्रश्न है, NCF 2005 में सामाजिक अध्ययन में कौन से मुद्दों को शामिल करने की अनुशंसा की गई है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आईएमपी प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। NCF 2005 में सामाजिक अध्ययन में कौन से मुद्दों को शामिल करने की अनुशंसा की गई है? तो ये सभी स्तर के विद्यार्थियों के लैंगिक एवं स्वास्थ्य संबंधी मुद्दे को शामिल करने की अनुशंसा अनुशंसा की गई है NCF 2005 में सामाजिक अध्ययन में। NCF 2005 सिफारिश करता है कि प्राथमिक स्तर पर गणित की शिक्षा का केंद्र होना चाहिए। यहाँ पर देखिए NCF 2005 किसकी सिफारिश करता है कि प्राथमिक स्तर पर गणित की शिक्षा का केंद्र होना चाहिए। तो ये होना चाहिए कक्षा में पढ़ाए गए टॉपिक्स को विद्यार्थी के दैनिक जीवन से जोड़ना। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सभी के सभी आपको याद करना है। और जो छब्बीसवां प्रश्न है ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपको ध्यान देना है। प्रथम, द्वितीय, तृतीय कौन सी है? तो प्रथम भाषा, द्वितीय भाषा और तृतीय भाषा। प्रथम भाषा में कौन सी भाषा आएगी? प्रथम हिंदी, जिसमें हम राष्ट्रभाषा ले सकते हैं, राजभाषा ले सकते हैं। अंग्रेजी में अंतर्राष्ट्रीय भाषा हो सकती है। और स्थानीय भाषा में जहाँ पर आप रहते हैं वहाँ पर कोई सी भी भाषा बोली जा सकती है, जैसे कि पंजाबी, संस्कृत, तमिल। जरूरी नहीं यहाँ पर तीनों भाषा जो लिखी है यही हो। आप जहाँ पर रहते हैं, चाहे वो जैसा कि मैं जहाँ पर रहता हूँ मालवी भाषा बोली जाती है, तो ये स्थानीय भाषा होगी। जहाँ आप रहते हैं वहाँ की भाषा क्या कहेंगे आप, उसे स्थानीय भाषा कहेंगे। तो यहाँ पर तृतीय भाषा प्रथम भाषा होगी यहाँ पर हिंदी, द्वितीय भाषा होगी अंग्रेजी और तृतीय भाषा होगी स्थानीय भाषा। तो इन तीनों भाषाओं के बारे में आपको पता होना चाहिए, प्रथम कौन सी, द्वितीय कौन सी और तृतीय भाषा कौन सी है। अगला प्रश्न है, NCF 2005 में सुझाव दिया गया है कि सूचना को क्या मानने से बचा जाए। तो जो सूचना है तो उसे जिसे ज्ञान मानने से बचा जाए। याद रखिएगा NCF 2005 में सुझाव दिया गया है कि जो सूचना है उसे ज्ञान मानने से बचा जाए। पाठ्यक्रम निर्माण की आवश्यकता क्यों है? यहाँ पर जो पाठ्यक्रम निर्माण की आवश्यकता है वो क्यों है, इसके बारे में पूछा गया है। तो शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु आवश्यक है पाठ्यक्रम निर्माण की। तो याद रखिएगा। NCF 2005 का भाषा फार्मूला क्या है? जैसे कि मैंने तीन भाषा आपको बताई थी, प्रथम, द्वितीय, तृतीय। प्रथम में मैंने आपको हिंदी बताई थी, द्वितीय में अंग्रेजी बताई थी और तृतीय भाषा में मैंने आपको स्थानीय भाषा बताई थी। तीन भाषा हो गई, तो इसे आप त्रिभाषी फार्मूला कह सकते हैं कि NCF 2005 का जो भाषा फार्मूला था वो त्रिभाषाई फार्मूला था। अगला प्रश्न है कि यशपाल समिति ने मानव संसाधन विकास मंत्रालय को अपनी रिपोर्ट कब सौंपी थी? जैसा कि मैंने मानव संसाधन विकास मंत्रालय के बारे में आपको बता चुका हूं, लेकिन जो रिपोर्ट सौंपी गई थी वो कब सौंपी गई थी यशपाल समिति ने? तो ये सौंपी गई थी 15 जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे में। यहाँ पर देखिए सन और आपको डेट दोनों याद कर लेनी है, 15 जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे।
कला विषय को स्कूली शिक्षा के किस स्तर पर शामिल किए जाने पर बल देना चाहिए? प्रश्न को दोहरा लेते हैं। यहाँ पर कला विषय के बारे में पूछा गया है कि कले सॉरी कला विषय को स्कूली शिक्षा के किस स्तर पर शामिल किए जाने पर बल देना चाहिए? तो ये प्राथमिक स्तर पर, पूर्व प्राथमिक स्तर पर, साथ में उच्च प्राथमिक स्तर पर शामिल किए जाने पर बल देना चाहिए कला विषय को स्कूली शिक्षा के। तो याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नाटक विधि में रुचि लेते हैं, जो नाटक विधि है इसमें कौन से छात्र रुचि लेते हैं? तो जो प्राथमिक स्तर के बच्चे होते हैं या फिर छात्र होते हैं वो नाटक विधि में रुचि लेते हैं। यदि आप कक्षा में रामायण प्रकरण पढ़ाना चाहते हैं तो कौन सी विधि को श्रेष्ठ मानेंगे? तो यह है कहानी विधि। आप एक कहानी के रूप में बच्चों को रामायण पढ़ा सकते हैं, उनको उसके बारे में बता सकते हैं। तो कहानी विधि आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, यह श्रेष्ठ विधि होगी। पढ़ाते समय चित्र दिखाने में सबसे महत्वपूर्ण लाभ है, तो यह है पाठ को समझाने में सहायक। पढ़ाते समय चित्र दिखाने में जो सबसे महत्वपूर्ण लाभ है, आप चित्र के माध्यम से बच्चों को पाठ को समझा सकते हैं, तो पाठ को समझाने में सहायक होता है। शिक्षा के क्षेत्र में पाठचर्या शब्दावली की ओर संकेत करता है। विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम जिसमें प्रतिदिन अनुभव प्राप्त करते हैं। यशपाल समिति का अन्य नाम था। यहाँ पर देखिए यशपाल समिति का अन्य नाम पूछा जाता है एग्जाम में, तो याद होना, आपको याद होना चाहिए, इसे राष्ट्रीय सलाहकार समिति के नाम से भी जाना जाता है यशपाल समिति को। कौन सी समिति ज्ञान विस्फोट की धारणा से जुड़ी हुई है? तो ये यशपाल समिति, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कौन सी समिति है जो ज्ञान विस्फोट की धारणा से जुड़ी हुई है? तो वो है यशपाल समिति। भीड़भाड़ वाली कक्षाओं में किस अध्यापन की बात करनी निरर्थक है? तो यह है सृजनशीलता। देखिए यहाँ पर प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। भीड़भाड़ वाली कक्षाओं में किस अध्यापन की बात करनी निरर्थक है? तो वो है सृजनशीलता। याद रखिएगा प्रश्न में क्या पूछा गया है तो उस पर आपको विशेष ध्यान देना है। किसके अनुसार पाठ्यक्रम का अभिप्राय उन सैद्धांतिक विषयों से नहीं है जो विद्यालयों में परंपरागत तरीके से पढ़ाए जाते हैं, बल्कि इनमें अनुभवों का एक समूह निहित है जिनको बालक कक्षा, पुस्तकालय, प्रयोगशाला, प्रार्थना सभा, कार्यशाला, खेल मैदान एवं छात्र अध्यापक के अनौपचारिक मेल मिलाप से प्राप्त करता है। यहाँ पर जो कथन दिया गया है या फिर यहाँ किसके द्वारा कहा गया है, तो ये माध्यमिक शिक्षा आयोग के द्वारा कहा गया कथन है। अगला प्रश्न है कि NCF 2005 में गणित की लंबी आकृति का मतलब क्या है। यहाँ पर देखिए जो गणित की लंबी आकृति है उसका मतलब पूछा गया है NCF 2005 में, तो इसका मतलब होता है एकता संकल्पना पर दूसरी संकल्पना बनाना। ये गणित की जो लंबी आकृति है उसका मतलब होता है NCF 2005 में।
NCF 2005 की पांच मार्गदर्शक सिद्धांतों को कौन सिद्धांत कौन कौन से, यहाँ पर देखिए वैसे प्रश्न पूछा जाता है कि NCF 2005 के जो मार्गदर्शक सिद्धांत है वो कितने हैं, तो वो है पाँच। कौन कौन से हैं इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बालकों की परीक्षा प्रणालियों को लचीलेपन से युक्त करना तथा कक्षागत गतिविधियों से जोड़ना, बालकों के संपूर्ण ज्ञान को विद्यालय या फिर पाठशाला के बाहरी जीवन से जोड़ना, बालकों की शिक्षण प्रक्रिया रटंत पद्धति से मुक्त होना चाहिए या होनी चाहिए, चहुमुखी विकास पर आधारित पाठ्य चर्चा हो, और पांचवा है बालक में एक ऐसी अधिभावी पहचान का विकास हो जिसमें प्रजातांत्रिक राज्य व्यवस्था के अंतर्गत राष्ट्रीय समस्या शामिल हो। तो ये पांच पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न है कि NCF 2005 बल देती है, तो ये करके सीखने पर बल देती है। याद रखिएगा जो NCF 2005 है ये किस पर बल देगी, करके सीखने पर बल देगी। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार बच्चों की प्राथमिक स्तर पर भाषा का माध्यम होना चाहिए। तो ये मातृभाषा, यहाँ पर देखिए प्राथमिक स्तर पर पूछा गया है तो आपका राइट आंसर क्या होगा, मातृभाषा होगा। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार कक्षा में एक शिक्षक की भूमिका कैसी होनी चाहिए, तो एक शिक्षक की भूमिका कैसी होनी चाहिए, एक उत्प्रेरक के रूप में। जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले भी आपको बताया था, तो विकल्प में क्या दिया गया है उसके उसके अनुरूप आपको आंसर लगाना है। तो यहाँ पर एक उत्प्रेरक के रूप में राइट आंसर होगा। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार गणित शिक्षण का लक्ष्य होना चाहिए, तो ये अमूर्त चिंतन का निर्माण करना, साथ में तार्किक ढंग से सोचना एवं संचालित करने की योग्यता का विकास करना, ये NCF 2005 के अनुसार गणित शिक्षण का लक्ष्य होना चाहिए। NCF 2005 की संतुतियों के अनुसार कक्षा एक एवं कक्षा एक कक्षा दो के विद्यार्थियों के लिए मूल्यांकन का तरीका होना चाहिए, तो ये प्रेक्षण के आधार पर होना चाहिए। याद रखिएगा NCF 2005 की संसूतियों के अनुसार कक्षा एक व कक्षा दो के विद्यार्थियों के लिए जो मूल्यांकन का तरीका होना चाहिए वो प्रेक्षण के आधार पर होना चाहिए। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड परिणाम था, तो ये राष्ट्रीय शैक्षिक योजना का परिणाम था जो कि 1986 का है। याद रखिएगा ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड राष्ट्रीय शैक्षिक योजना 1986 का परिणाम था। सामाजिक अध्ययन शिक्षण का राष्ट्रीय पाठ्यक्रम कब बनाया गया, तो ये 2005 में बनाया गया। याद रखिएगा सामाजिक अध्ययन शिक्षण का जो राष्ट्रीय पाठ्यक्रम बनाया गया था वो 2005 में बनाया गया था। प्रोफेसर यशपाल की अध्यक्षता में कौन सी समिति का गठन किया गया था, तो यह राष्ट्रीय संचालन समिति। याद रखिएगा प्रोफेसर यशपाल जी की अध्यक्षता में राष्ट्रीय संचालन समिति का गठन किया गया।
NCF 2005 के अध्याय विद्यालय एवं कक्षा का वातावरण में बताया गया है, तो ये वातावरण के भौतिक एवं मनोवैज्ञानिक आयाम अधिगम को कैसे प्रभावित करते हैं ये बताया गया है NCF 2005 के अध्याय विद्यालय एवं कक्षा का। जो वातावरण होता है वो वातावरण के भौतिक एवं मनोवैज्ञानिक आयाम अधिगम को कैसे प्रभावित करता है ये बताया गया है। अगला प्रश्न है, NCF 2005 में कला शिक्षा को विद्यालय में जोड़ने का उद्देश्य, यहाँ पर जोड़ने का उद्देश्य क्या है? सांस्कृतिक विरासत की प्रशंसा करना एवं छात्रों के व्यक्तित्व और मानसिक स्वास्थ्य को विकसित करना, ये NCF 2005 में कला शिक्षा को विद्यालय में जोड़ने का उद्देश्य है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 किस सूझ के आधार पर पाठ्यचर्या के बोझ को कम करने पर बल देती है? तो वो है शिक्षा बिना बोझ की। यहाँ ये प्रश्न में 4 से 5 बार आपको बता चुका हूँ, लेकिन प्रश्न थोड़ा सा हटके होता है तो किसी भी प्रकार से प्रश्न पूछा जा सकता है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा NCF 2005 किस सूझ के आधार पर पाठ्यचर्या के बोझ को कम करने पर बल देती है? तो वो है शिक्षा बिना बोझ के। NCF 2005 में किस परीक्षा के संबंध में सुधार के लिए सुझाव दिए गए हैं? तो ये कक्षा 10वीं की परीक्षा ऐच्छिक हो, याद रखिएगा। NCF 2005 में जिस परीक्षा के संबंध में सुधार के लिए कहा गया है या फिर सुझाव दिया गया है वो है कक्षा जो 10वीं है वो ऐच्छिक हो, ऐसा सुझाव दिया गया है NCF 2005 में परीक्षा के संबंध में। अगला प्रश्न है कि यहाँ किसका कथन है कि यहाँ जानने के लिए अधिक उपयोगी है कि बहुत से गणित जानने की तुलना में गणित कैसे करें? तो ये है डेविड व्हीलर का कथन है। इनका कहना है कि यहाँ जानने के लिए कि अधिक उपयोगी है कि बहुत से गणित जानने की तुलना में गणित कैसे करें। यहाँ किसका कथन होगा? डेविड व्हीलर का कथन होगा। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 में किसकी समझ प्राप्त होती है? तो ये रचनावाद की, याद रखिएगा काफी इंपॉर्टेंट है। NCF 2005 में रचनावाद की समझ प्राप्त होती है। किसके अनुसार राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली को विकसित करने का एक साधन है तथा शैक्षिक घटकों के साथ साथ यहाँ भारत की भौगोलिक एवं सांस्कृतिक वातावरण की विविधता का उत्तरदायित्व निभाते हुए मूल्यों के सामान्य आधार निश्चित कर सके? तो ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के अनुसार। एक बार फिर पढ़ लेना है इस कथन को अच्छे से और याद कर लेना है। अगला प्रश्न है, NCF 2005 के अनुसार मार्गदर्शन सिद्धांत में निहितार्थ है। तो ये ज्ञान को स्कूल के बाहर के जीवन से जोड़ना, ये NCF 2005 के अनुसार जो मार्गदर्शन सिद्धांत है उसमें निहितार्थ है, या फिर कह सकते हैं कि NCF 2005 का मुख्य उद्देश्य है। सामाजिक अध्ययन शिक्षण का राष्ट्रीय पाठ्यक्रम कब बनाया गया? तो ये 2005 में, याद रखिएगा। राष्ट्रीय अध्ययन शिक्षण का जो राष्ट्रीय पाठ्यक्रम बनाया गया था ये 2005 में बनाया गया था।
NCF 2005 में गणित शिक्षण के बारे में बताया गया है कि गणित शिक्षण महत्वाकांक्षी, सुगमता और महत्वपूर्ण होना चाहिए। यह महत्वाकांक्षी का मतलब क्या है? तो यहाँ पर महत्वाकांक्षी का मतलब पूछा गया है सिर्फ, तो इसका महत्व होता है गणित में उच्च उद्देश्य या फिर लक्ष्य की प्राप्ति, ये महत्वाकांक्षी का मतलब होता है। किस समिति को 21 फोकस समिति भी कहते हैं? यहाँ पर देखिए प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है। किस समिति को 21 फोकस समिति भी कहते हैं? तो ये NCF 2005 को जो समिति है इसको ही 21 फोकस समिति कहते हैं। NCF 2005 की अवधारणा का संबंध मनोविज्ञान के कौन से संप्रदाय से है? तो ये संरचनावाद, याद रखिएगा काफी इंपॉर्टेंट है। NCF 2005 की अवधारणा का जो संबंध मनोविज्ञान के कौन से संप्रदाय से होगा? तो यह संरचनावाद के संप्रदाय से होगा। भारत में अब तक एनसीएफ का संचालन कितनी बार किया जा चुका है? तो ये चार बार किया जा चुका है। कितनी बार? पहली बार 1975 में, दूसरी बार 1988 में, तीसरी बार 2000 में और चौथी बार जो कि अब नवीनतम पाठ्यक्रम है वो है 2005। तो ये चार बार किया गया था। कब किया गया था? तो ये आपके सामने है। प्रश्न कुछ इस प्रकार भी पूछा जा सकता है कि एनसीएफ का जो संचालन किया गया था वो कब नहीं किया गया था, और वहां पर 1975, 2000, 2005 और 1990 दे दिया जाएगा। तो यदि आपको पता होगा या चारों विकल्प या फिर कह सकते हैं कि चारों आपको सन याद होंगे तो आप लगा सकते हैं कि भाई 1990 में संचालन नहीं किया गया था NCF 2005 का, तो सन भी आपको याद होना चाहिए। 1975, 1988, 2000 और 2005। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 प्रारंभ करने के लिए कितने फोकस समूह बनाए गए थे? जैसा कि मैं अभी आपको बता चुका हूं, ये 21 फोकस समूह बनाए गए थे NCF 2005 प्रारंभ करने के लिए। NCF 2005 का निर्माण कितनी भाषाओं में किया गया है? तो ये जो 22 भाषा है उसमें किया गया है। याद रखिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। NCF 2005 का निर्माण 22 भाषाओं में किया गया है। NCF 2005 के अनुसार शिक्षण रिक्त स्थान और रिक्त स्थान है, तो यहाँ पर देखिए आंसर होगा आपका NCF 2005 के अनुसार शिक्षण सक्रिय और सामाजिक है। याद रखिएगा किस प्रकार का है शिक्षण, सक्रिय और सामाजिक है NCF 2005 के अनुसार। NCF 2005 की भाषा संबंधी समस्या का समाधान किसने किया है? तो नामवर सिंह ने किया है। आप यहाँ पर देखिए ध्यान दीजिएगा, प्रश्न में यदि पूछा जाए कि NCF 2005 की भाषा संबंधी समस्या का समाधान किसके द्वारा किया गया है, तो ये नामवर सिंह के द्वारा किया गया है। NCF 2005 को अभी तक कितने राज्यों में लागू किया गया? यहाँ पर देखिए काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट है, आईएमपी प्रश्न है। NCF 2005 को अभी तक कितने राज्यों में लागू किया गया है? तो ये 17 राज्यों में, याद रखिएगा NCF 2005 को अभी तक 17 राज्यों में लागू किया गया है। NCF 2005 में राजस्थान का प्रतिनिधित्व किसने किया था? यहाँ पर देखिए प्रश्न संख्या थोड़ा सा मिस हुआ, 78 नहीं है ये 68 है, याद रखिएगा। 68 जो प्रश्न है वो यह है कि NCF 2005 में राजस्थान का जो प्रतिनिधित्व किया था वो किसने किया था, इंपॉर्टेंट है, तो ये किया था राजेश धनखड़ ने। याद रखिएगा NCF 2005 में राजस्थान का जो प्रतिनिधित्व किया गया था वो राजेश धनखड़ के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है NCF 2005 के अनुसार जो पंचायती राज का मूल आधार कौन सा सिद्धांत है? काफी इंपॉर्टेंट है, आईएमपी है, प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। NCF 2005 के अनुसार पंचायती राज का मूल आधार कौन सा सिद्धांत है? तो वो है पूरकता का सिद्धांत। NCF 2005 के अध्यापक व विद्यार्थी का अनुपात क्या निर्धारित किया गया? यहाँ पर देखिए NCF 2005 के अनुसार पूछा गया है, तो अध्यापक का अनुपात होगा एक और शिक्षार्थी का या फिर विद्यार्थी का होगा तीस। एक अध्यापक पर कितने विद्यार्थी होंगे? तीस होंगे, यानी कि एक अनुपात तीस का निर्धारण किया गया है NCF 2005 में अध्यापक और विद्यार्थी के लिए। जैसा कि मैंने आपको बताया था 72 प्रश्न मिलेंगे, तो यहाँ पर 71 प्रश्न हैं। यशपाल समिति के अनुसार प्राथमिक कक्षा के बालक के विद्यालय बस्ते का जो औसतन औसतन वजन होता है या फिर औसत वजन होता है वो कितना होता है? तो वो चार किलो होता है। याद रखिएगा यशपाल समिति के अनुसार जो प्राथमिक कक्षा के बालक होते हैं उसमें जो विद्यालय बस्ते का औसत वजन होता है वो चार किलो का होता है। अंतिम प्रश्न, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 किसके लिए बनाई गई है? तो ये कक्षा एक से कक्षा बारहवीं तक के विद्यार्थियों के लिए बनाई गई है NCF 2005। याद रखिएगा राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 ये कक्षा एक से कक्षा बारहवीं तक के लिए बनाई गई है। तो जहां तक मुझे लगता है आपको सभी के सभी प्रश्न अच्छे से याद हो गए होंगे और ये आप जल्द ही एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे। जब तक के लिए धन्यवाद।